Amarnath Yatra भारत के एक प्रमुख हिंदू तीर्थ यात्रा का नाम है, जो कि Jammu और Kashmir राज्य के अमरनाथ गुफा में होती है। ये यात्रा हर साल बड़ी संख्या में हिंदू श्रद्धालुओं द्वारा की जाती है और यहाँ पर हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण तात्विक और धार्मिक आयाम हैं। Amarnath Yatra का आयोजन वार्षिक रूप से होता है और यह यात्रा जुलाई माह के चार दिवसीय यात्रा होती है। इसमें श्रद्धालु अमरनाथ गुफा में लिपटे बर्फ की शिवलिंग की पूजा करते हैं। यहाँ तक कि यात्रा के दौरान यात्री अमरनाथ गुफा के लिए कई कठिनाइयों का सामना करते हैं, जैसे कि ठंड, बर्फ और वायुमंडलीय दबाव। अमरनाथ गुफा एक गहरी गुफा है जो कि हिमालय पर्वत की ऊंचाइयों में स्थित है। इस गुफा का उद्घाटन मान्यता के अनुसार बड़ी पुरातात्विक महत्व है और इसे हिंदू धर्म के एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल के रूप में माना जाता है। अमरनाथ गुफा की विशेषता यह है कि इसमें हर साल जुलाई माह के दौरान एक प्राकृतिक शिवलिंग बन जाता है, जिसे श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। इस गुफा का उद्घाटन मान्यता के अनुसार चंद्रमौली नामक शिवलिंग के रूप में हुआ था और यह शिवलिंग इस गुफा में बर्फ की शिवलिंग के रूप में प्रतिवर्ष पुनः बनता है। इस प्राकृतिक घटना को देखने के लिए लाखों श्रद्धालु Amarnath Yatra पर आते हैं और इस अद्वितीय तीर्थ स्थल का दर्शन करने के लिए अपनी जान की भी बाजी लगा देते हैं। Amarnath Yatra हिंदू श्रद्धालुओं के लिए एक महत्वपूर्ण तीर्थ यात्रा है, जो कि Jammu और Kashmir राज्य के अमरनाथ गुफा में होती है। इस यात्रा का आयोजन हर साल जुलाई माह के पहले सोमवार से शुरू होकर जुलाई माह के पूरे महीने तक चलता है। ये यात्रा एक चार दिवसीय होती है और यहाँ पर हिंदू श्रद्धालुओं को अमरनाथ गुफा के प्राकृतिक शिवलिंग की पूजा करने का अवसर मिलता है। इस यात्रा के दौरान श्रद्धालु लखनऊ, वाराणसी, दिल्ली और अन्य भागों से यहाँ पहुँचते हैं और यहाँ पर अमरनाथ गुफा के दर्शन करते हैं।
ये यात्रा अधिकांशतः श्रद्धालुओं के लिए एक आध्यात्मिक अनुभव के रूप में मानी जाती है और इसका मुख्य उद्देश्य भगवान शिव की पूजा करना और उनकी कृपा प्राप्त करना होता है। Amarnath Yatra का इतिहास बहुत ही प्राचीन है और इसका प्रारंभिक उल्लेख महाभारत काल में मिलता है। महाभारत के एक युद्ध के दौरान भगवान शिव ने अपनी भारतीय पत्नी पार्वती को अमरनाथ गुफा में अपना अमर रूप प्रकट किया था। इसी प्रकार अमरनाथ गुफा में भगवान शिव का अमर लिंग स्थापित हुआ और इसके बाद से ही यह गुफा हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल के रूप में मानी गई है। आधुनिक काल में महाराजा गुलाब सिंह ने 19वीं सदी में इस यात्रा को फिर से प्रस्तुत किया और इसे पुनर्निर्माण किया। उन्होंने यात्रीगण के लिए सुविधाएं और रास्ते तैयार किए, जिससे यात्रा को सुरक्षित और सुखद बनाया गया। अमरनाथ गुफा का अद्वितीय रहस्य है उसकी शिवलिंग का प्राकृतिक रूप से बनना और पिघलना। ये गुफा जुलाई माह के प्रारंभ में शिवलिंग की शुरुआत से बर्फ से भर जाती है और धीरे धीरे ये बर्फ पिघलकर शिवलिंग के रूप में रूप बदलती है। इस प्रक्रिया को देखने के लिए लाखों श्रद्धालु यात्रा करते हैं और अमरनाथ गुफा में शिवलिंग के दर्शन करते हैं। इस गुफा का रहस्य वैज्ञानिकों और तात्विक विचारकों के लिए भी रोचक है। ये रहस्य उन्हें ये समझने के लिए प्रोत्साहित करता है कि कैसे बर्फ की एक छोटी सी गुफा में शिवलिंग कैसे बन सकता है। इसके अलावा इस गुफा का रहस्य धार्मिक दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है और यह श्रद्धालुओं के लिए एक अद्वितीय धार्मिक अनुभव को प्राप्त करने का माध्यम होता है। Amarnath Yatra का महत्व हिंदू धर्म के अनुसार अत्यधिक है। इस यात्रा के दौरान श्रद्धालु भगवान शिव की पूजा करते हैं और उनकी कृपा की प्राप्ति के लिए प्रार्थना करते हैं। ये यात्रा ध्यान और आध्यात्मिकता का महत्वपूर्ण हिस्सा होती है और श्रद्धालुओं को अपने आप को आध्यात्मिक उन्नति की ओर बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करती है। इसके साथ ही Amarnath Yatra के दौरान श्रद्धालु एक अद्वितीय और प्राकृतिक आश्चर्य का भी सामना करते हैं, जिसमें बर्फ की गुफा में बनने वाले शिवलिंग की पूजा का दृश्य होता है।
ये दर्शन अनुभव करने के लिए श्रद्धालुओं को अपनी निष्क्रियता को पार करना पड़ता है और उन्हें अपने आप को भगवान के साथ जुड़े होने का एहसास होता है। Amarnath Yatra के कई फायदे होते हैं, जिनमें शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक फायदे शामिल हैं। Amarnath Yatra श्रद्धालुओं को अपने आप को धार्मिक दृष्टिकोण से उन्नत करने का मौका प्रदान करती है। यह यात्रा भगवान शिव की पूजा करने का अवसर होती है और श्रद्धालु अपने मानसिक और आध्यात्मिक अस्तित्व को मजबूत करते हैं। यात्रा के दौरान यात्री लंबे दिन तक पैदल चलते हैं और यहाँ पर्वतीय क्षेत्र के अद्वितीय दृश्यों का आनंद लेते हैं। इससे उनका शारीरिक स्वास्थ्य भी सुधरता है। यात्रा के दौरान यात्री ध्यान और मनोशांति का अनुभव करते हैं। वे प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लेते हैं और अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में बदलने का आवास प्राप्त करते हैं। यात्रा के दौरान यात्री अन्य श्रद्धालुओं से मिलकर वाणी बढ़ाते हैं और सामाजिक संवाद का अनुभव करते हैं। इससे उनका सामाजिक संवाद भी मजबूत होता है और वे अन्य लोगों से धार्मिक और आध्यात्मिक विचारों को साझा कर सकते हैं। Amarnath Yatra का आयोजन प्रतिवर्ष जुलाई माह के पहले सोमवार से शुरू होकर जुलाई माह के पूरे महीने तक चलता है। यात्रा के दौरान यात्री अपने लक्ष्य को पहुंचने के लिए कठिनाइयों का सामना करते हैं, जैसे कि ठंड, बर्फ और वायुमंडलीय दबाव। यात्रीगण अपने आत्मा के शुद्धिकरण के लिए भगवान शिव की आराधना करते हैं और अमरनाथ गुफा में शिवलिंग के दर्शन करने का अवसर पाते हैं। इसके लिए उन्हें लगभग 42 किलोमीटर तक लकड़ी की सवारी करनी पड़ती है, जो उन्हें पहुंचने के लिए बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसके बाद यात्रीगण अमरनाथ गुफा में रात बिताते हैं और वहां पर भगवान शिव की पूजा करते हैं। यात्रा के दौरान कई पूजा और आराधना के आयोजन भी किए जाते हैं और यात्रीगण भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए मनोकामनाएं मांगते हैं। इसके बाद वे अपने घर की ओर फिरते हैं और अपने जीवन में धार्मिकता की दिशा में अग्रसर होते हैं। Amarnath Yatra का एक अद्वितीय प्रासंगिकता है उसकी धार्मिक और आध्यात्मिक महत्वपूर्णता।
इस यात्रा के दौरान श्रद्धालु भगवान शिव की पूजा करते हैं और अपनी आध्यात्मिक जीवन को सुधारने का मौका प्राप्त करते हैं। ये यात्रा उनके लिए एक अद्वितीय दिनचर्या का माध्यम होती है, जिसमें उन्हें पूजा, प्रार्थना और ध्यान का समय मिलता है। इसके साथ ही Amarnath Yatra का अद्वितीय प्रासंगिकता है उसकी प्राकृतिक रहस्यमयता। यात्रा के दौरान श्रद्धालु अमरनाथ गुफा में बर्फ की गुफा में बनने वाले शिवलिंग की पूजा करते हैं और इस प्रक्रिया को देखने के लिए लाखों लोग यात्रा करते हैं। इसके बाद वे यहाँ पूजा का अनुभव करते हैं और अपने आत्मा के शुद्धिकरण का एहसास करते हैं। Amarnath Yatra का समय सार्थकता रखता है क्योंकि यह यात्रा जुलाई माह के पहले सोमवार से शुरू होती है, जो भगवान शिव के दिन माना जाता है। इस यात्रा के दौरान श्रद्धालु भगवान शिव के प्रति अपनी भक्ति और आस्था का प्रकटीकरण करते हैं और उनकी कृपा की प्राप्ति के लिए प्रार्थना करते हैं। ये समय धार्मिकता के लिए एक महत्वपूर्ण समय होता है और यहाँ पर उनका आध्यात्मिक जीवन में एक नया प्रारंभ होता है। Amarnath Yatra का प्रमुख स्थल है अमरनाथ गुफा, जो कि Jammu और Kashmir राज्य में स्थित है। ये गुफा हिमालय पर्वत की ऊंचाइयों में स्थित है और यात्रीगण के लिए एक आध्यात्मिक और प्राकृतिक स्थल है। इस गुफा का उद्घाटन मान्यता के अनुसार बड़ी पुरातात्विक महत्व है और इसे हिंदू धर्म के एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल के रूप में माना जाता है। अमरनाथ गुफा के पास एक और अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थल है, जिसे पंचतरणी कहा जाता है। यहाँ पर भगवान शिव ने पार्वती को अमर लिंग की पूजा करने के लिए आग्रहित किया था और इसके बाद से ही यह स्थल हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों में से एक हो गया है। Amarnath Yatra की तैयारियों का महत्वपूर्ण हिस्सा है जिसमें यात्रीगण को ध्यान देना चाहिए। यात्रा के लिए कुछ महत्वपूर्ण तैयारियां निम्नलिखित हैं। अनुमति पत्र और रजिस्ट्रेशन। यात्रीगण को पहले ही Amarnath Yatra के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होता है और अनुमति पत्र प्राप्त करना होता है। फिजिकल फिटनेस यात्रा के लिए यात्रीगण को शारीरिक रूप से तैयार रहना चाहिए, क्योंकि यह पैदल की यात्रा होती है और वे लंबे समय तक पहाड़ों पर चलने के लिए तैयार रहने चाहिए। सही धूपकार यात्रा के लिए सही धूपकार का चयन करना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह गुफा में ठंड से बचाव करने में मदद करता है। अन्य आवश्यक सामग्री यात्रीगण को गर्मी के कपड़े, विशेष रूप से ऊंची बूट, टोपी, राशन, पानी और अन्य आवश्यक सामग्री लेकर जाना चाहिए। आवास और भोजन यात्रा के दौरान आवास और भोजन की व्यवस्था करनी चाहिए। कई यात्री पंचतरणी में रुकते हैं, जबकि अन्य यात्री अमरनाथ गुफा के पास ही रुकते हैं। सुरक्षा यात्रा के दौरान यात्रीगण को अपनी सुरक्षा का ध्यान देना चाहिए और स्थानीय प्राधिकृतिक निर्देशों का पालन करना चाहिए। आध्यात्मिक तैयारी यात्रा के दौरान यात्रीगण को आध्यात्मिक तैयारी करनी चाहिए, जिसमें वे भगवान शिव की पूजा के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं और ध्यान और प्रार्थना की प्रक्रिया को समझ सकते हैं।